ऑल राइट गाइस तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फेसबुक में यहाँ पे वॉच वीडियो का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो कैसे आप इसे ऑन कर सकते हो ताकि यहाँ पे वीडियो का ऑप्शन ऊपर यहाँ पे शो होने लगे। चलिए कैसे करना है video में देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आए तो लाइक करना और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आप ओपन करेंगे फेसबुक को और साइड में आपको ये थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको सेटिंग्स प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, आप सेटिंग्स प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको शॉर्टकट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ये आप देख सकते हो। आप शॉर्टकट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे शॉर्टकट्स बार का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके में वॉच वाला ऑप्शन बंद होगा, इसको आप ऑन कर देंगे। गाइज हमने ऑन कर दिया, अब वीडियो का आइकन वहां पे शो होने लगेगा। तो इस तरीके से आपके में बंद होगा, इसको आप ऑन कर देंगे और आप बैक आएंगे, नोटिफिकेशन डॉट्स पे क्लिक करेंगे। अगर इसके अंदर ये बंद है तो यहाँ से आप चालू कर देना, ठीक है। तो मेरे में तो चालू ही है, बस बंद है तो ऑन करना, आप सिंपल बैक आना। और मैं बैक आया, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कि वीडियो का जो आइकन है यहाँ पे आ चुका है। तो अभी मैं फेसबुक को कट करके दोबारा से ओपन करता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कि वीडियो का जो आइकन है वो यहाँ पे हमारे फेसबुक में आ चुका है। ओके, ये वाला। अब मैं वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे वीडियो देख सकता हूँ। तो इस तरीके से अगर आपके फेसबुक में ये वीडियो का ऑप्शन मिसिंग है, आपके में अगर शो नहीं हो रहा है, तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हो। अब गाइस चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर मान लीजिए आपके में सेटिंग से चालू है या फिर वो ऑप्शन वहां पे आपके में शो नहीं होता है, तो फिर आप इस ऑप्शन को कैसे लाओगे। तो ये पहला स्टेप है, इस तरीके से आपके में आ जाएगा। अगर आपके में इस तरीके से वीडियो का ऑप्शन नहीं आता है तो मैं आपको दूसरा स्टेप बताता हूं। तो दूसरे तरीके में आप ओपन करेंगे सेटिंग्स को, उसके बाद में आप नीचे आएंगे, ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ढूंढ लेंगे, ये ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद में मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके फ़ोन के सभी ऐप आ जाएंगे, इसमें ढूंढ लेना फेसबुक कहाँ पे है। तो यहाँ पे मैं सर्च पे क्लिक करके फेसबुक लिख देता हूँ, ये आ चुका है। उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे की साइड में क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, आप क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, या फिर स्टोरेज के अंदर ये ऑप्शन मिल जाएगा तो आप कर देना ओके। तो ये करेंगे। अब आप फेसबुक को ओपन करेंगे, फेसबुक बिल्कुल नए तरीके से ओपन होगा। अब यहाँ पे आपको अपनी फेसबुक की आईडी लॉगिन करना पड़ेगा। चलिए फटाफट से हम अपने फेसबुक का मोबाइल नंबर एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेते हैं। ओके करेंगे, ओके। तो बस इस तरीके से आप करेंगे तो आपका फेसबुक लॉग आउट होगा। Then आपको अपनी आईडी दोबारा से लॉगिन करना है और अब यहाँ पे दोस्तों ये वीडियो का आइकन यहाँ पे शो होने लगेगा। ये वॉच वीडियो का जो ऑप्शन है आपके फेसबुक में यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो गाइज हमने यहाँ पे आपको दो स्टेप बता दिए हैं, दो मेथड वन बाई वन करके कर लीजिएगा कि किसी ना किसी एक स्टेप से आपके फेसबुक में वॉच वीडियो का ऑप्शन आ जाएगा। ओके, तो अगर आपको ये video पसंद आई हो तो लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों आज के इस video को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।